हेलो फ्रेंज, वेल्कम टू को केट रिपीड जन्मास्चमी के अफसर पर कशन जी के भोग प्रशाद के लिए आज बनाएंगे मेवा के लड़ू जो बहुत ही टेस्टी है, दस मिनट में आप भोग प्रशाद के लिए यह बहुत ही इस्पेशल से लड़ू तयार कर सकते हैं बेवा पाक तो आपने बहुत बनाई होगी लेकिन इस बार यह लड़ू जरूर ट्राइ करें और मुझे कमेंड सेक्शन में भी लिख कर बताईए तो चलिए तयार करते हैं तो इसके लिए मैंने कड़ाई को गरम किया है और उसमें डाला है दो चमच देसी गी देसी गी को हम पहले मेल्ट कर लेंगे हम इसमें डालेंगे मखाने तो मैंने यहाँ पर दो कप मखाने लिए कप से अगर आप ग्राम में चैक करते हैं तो यह 50 ग्राम फिफ्टी ग्राम मखाने है तो मखाने मैंने कप से लिए आप कटोरी से सैट कर सकते हैं या फिक ग्राम के अकॉर्डिंग ले सकते हैं तो मखानों को पहले low to medium heat पर हम लगातार चलाते हुए भूल लेंगे हमें इसका color change नहीं करना है बस इसको हलका सा roast करना है कि ये crisp हो जाए ये लटू बहुत ही tasty होते है और बगबान जी के ताना जी के बोग और पशाद के लिए जन्मास्ट भी बे special बनते हैं तो दिखें यहाँ पर मखाने का color change हो चुका है थोड़ा सा और हम इससे चैक भी कर लेते हैं दिखेंगे ये कितना क्रिस्पी है बहुत ही इजी ली ये crush हो चुका है तो अब हम ये मखाने एक अलग थाली में निकाल लेंगे और इने ठंडा गर लेंगे अब हमने कडाई को दुबारा से गरम किया है और उसमें फिर से डाला है दो चम्मची देसी घी और इसमें हम कुछ ड्राइब फ्रूट्स भूनेंगे तो सबसे बहले मैं यहाँ पर लेंगी बादाम मैंने 50 ग्राम बदाम लिए हैं अगर आप बुりटी से से चैक करते हैं तो एक मुट्वी ले सकते हैं और एक मिनट तक हम इने रोस्ट कर लेंगे हलका सा फ्राइ कर लेंगे और इसके बार जबी एक मिनट हो जाएगी तब हम इसके साथ ही इसमें डालेंगे काजू तो ड्राइफ रूट्स आप अपनी पसं से कोई भी ले सकते हैं कमिया जादा भी कर सकते हैं तो मैंने हापर बन फोर्थ कप लिया है काजू तो काजू और बदाम तोनों को आप एक साथी बून लेंगे तो बहुत जादा कलर हमें इनका भी चेंज नहीं करना है बस हलका सा इने कोल्डेन करना है ड्राइफ फूर्ट्स हम लट्टू बनाते हैं इसलिए बून रहे है ताकि इनका मौशन निकल जाए जैसा कि बरसात क मौसम है लट्टू या कोई भी बर्फी आप बनाते हैं तो बहुत जल्दी खराब हो जाती है अगर हम इस तरह से फ्राइ कर लेते हैं तो वो काफी लंबे टाइम तक रह सकते हैं उनकी शेल्प लाइफ बढ़ जाती है तो दीके घी से हमने ड्राइफ फूर्स को निकाल ल भून रहे हैं तो हमें गैस का फ्लेम लो कर लेना है क्योंकि जब भूनते हैं तो थोड़ा सा छिटक कर ऊपर की तरफ आते हैं तो हलका सा भूनेंगे इनको भी बहुत ज्यादा नहीं फ्राइ करेंगे तो अब हम इसमें डालेंगे नारियल कदुकस किया हुआ तो जो केवल एक मिनट तक हमें पूरना है दोनों का कलर चेंज नहीं करना है बस दोनों को हलका सा रोस्ट करना है तो दिखिए नारियल और खरबुजी के बीज दोनों ही भून चुके हैं और सभी चीजों को हमने प्लेट में अलग-अलग ही निकाला है तो अब वापस तयार कर सकते हैं एक लीटर दूद में 250 ग्राम मावा बन जाता है तो इसे भी हम भून लेंगे थोड़ा सा कलर इसका हमें चेंज करना है ताकि हम इसलिए सभी चीज से भून रहे हैं ताकि लड़ू जल्दी से खराब नहीं और लंबे समय तक आप इने रख सकते हैं यह ल के लिए भी बहुर अच्छे हैं तो देखे मावे को भी हमने भूल लिया है कलर मावे का देख रहे होंगे चेंज हो चुका है और हलका सा घी भी छोड़ दिया है तो यह भी हम प्लेट पे निकाल लेंगे और सभी चीजों को हम ठंडा करेंगे तो ध्यान रखना है मैंने सबसे पहले भूले ने वह ठंडे हो चुके हैं और उन्हें हम मिक्सजाब में डालकर बारिक पाउडर तयार कर लेंगे तो कोया भी ठंडा नहीं हो आया उसको हम ऐसे ही चोड़ देंगे और देखे मखाने को हमने पाउडर को तयार कर लिया है अब हम इसमें बाकी ड्राइ जो हमने मखाने पीसे थे उसी में ही हम ड्राइ फ्रूट्स का पाउडर भी मिक्स कर लेंगे इसी तरह से अब हम खर्दुजी के बीच और सुखा जो नारियल हमने रोस्ट किया था उसको भी हम पीस लेंगे तो दिखें यहां पर सभी ड्राइ फ्रूट्स मैंने पीस लिये हैं और अब हम इन खोई के साथ मिक्स कर लेंगे क्योंकि जो हमारा खोया था वो भी ठंडा हो चुका है और हम सभी चीजे मिक्स कर लेंगे अब यहां पर लड्टू बनाने के लिए चाषणी बना रहे हैं तो मैंने लिया यहां पर आधा कप चीनी और आधा कप से भी आधा हम इसमें पानी डा लेंगे बहुत ज्यादा मीठा मैंने नहीं रखा है चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी कम या ज्यादा कर सकते हैं तो अब हमें चाशनी तयार करनी है तो हमें लो मीडियम हीट पर इसे लगातार चलाते रहेंगे जब तक हमारी चीनी गुल नहीं जाती है जब चीनी गुल जाती है तो हम इसे छोड़ देंगे और तीन से चार मिनट इसे पकने देंगे तो दीखें यहां पर चीनी घुल गई है और वाल भी आ गया है और तीन से चार मिनट के बाद हम इसे चैक करेंगे क्योंकि हमें लड्डू बनाने के लिए एक तार की चाशनी की जरूरत होगी तो दीखें अब तीन से चार मिनट हो गई है एक बार हम इस पैचुल आपर चाशनी को लेकर इस तरह से तार को चैक कर लेंगे तो देख रहे हैं आप एक तार बंच चुका है गैस का फ्लेम हम यहां पर पंद कर देगे और जो हमारा लट्डू का मिक्षर था एक बार उसे मिक्स कर लेंगे हाथ से तो अब हम इसमें वह चाशनी डाल देंगे जो हमने अभी तयार की थी तो चाशनी बहुत ज़्यादा गरम है हम इत्यान अगना है कि यह हम हाथ से प्रोसेजर नहीं करेंगे जब चाशनी मिक्स करेंगे हम इसे स्पेचला से ही मिक्स करेंगे क्योंकि अगर हाथ जल जाएगा गरम बहुत ज़्यादा हो दिया इस समय पर चाशने तो यह हम एक बार इसे टच करके देख लेते हैं बहुत ज़्यादा गरम नहीं होनी चाहिए बहुत ठड़ी भी नहीं करने हैं आमें बहुत हलके गरम की ही हम लड्डू तयार करेंगे तो चाशने को बहुत अच्छे से मिक्षर में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद थोड़ा तेस्टी लगते हैं और काना जी के वोग प्रशाद के लिए बहुत आसानी से आप बना सकते हैं तो इस जन्मस्ट में आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिए और अपना एक्स्प्रियंस मेरे साथ शेयर कीजिए आपको मेरा अचका वीडियो पसंद आया हो तो प्ली अच्छे लगते हैं तो इस जन्मस्ट में आप पर शाग में यह लट्व जरूर ट्राइ कीजिए केवल दस मिनट में आप चटपट से बना सकते हैं आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज बैल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अप्लोड नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगी तो दिखें इसी तरह से सभी लट्व को हमने तयार कर लिया है और बहुत ही चटपट हमारे ये टेस्टी से लट्व तयार हो गए हैं परशाग के लिए तो मैं यहाँ पर एक लट्व आपको खोल कर भी दिखा देती हूं कि कितने सॉफ्ट हमारे लट्व बने आ आ रहा है ना देखते ही मुझे पानी तो दिखें यहाँ पर कितने सॉफ्ट लट्व तयार हुए हैं तो आप इस रेसिपी को एक बाद जरूर ट्राइ कीजी और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएए वीडियो को आप फैमिली और फ्रेंस के साथ भी शेयर कर सकते हैं वीडियो को लाइक जरूर करें और प्लीज प्लीज चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुल न भू झाल